बहुत समय पहले की बात है गुजरात शहर में एक सोनू नाम का बच्चा रहता था वह बहुत छोटा था उसकी उम्र लगभग साथ साल की थी वो अपने चाचा चाची के पास रहता था उसके माबाप की एक सड़क गुखटना में मौत हो गई थी वो कुछ दिनों से काफी उदास रहने लगा था उसकी उदासी का कारण क्रिस्मस था क्योंकि थोड़े ही दिनों में क्रिस्मस आने ही वाला था सोनू के सभी दोस तापस में बातें करते हैं पता है पिछली बार सेंटा ने चौकलेट दी थी भाई मुझे तो बैट बॉल दी थी मुझे तो सेंटा ने कपड़े दिये थे सोनू सेंटा ने तुझे क्या दिया था सोनू सेंटा ने तुझे क्या दिया था अरे ये सोनू को क्या हुआ ये चुपचाप अकेला कहां चला गया पता नहीं चलो उसे जाने दो हम लोग खेलते हैं दूसरी ओर सोनू चलते चलते दूर निकल जाता है और उसे पता ही नहीं चलता कि वो एक कबरिस्तान में पहुँच गया है वो एक कबर पर बैठ जाता है और रोने लगता है पापा आप मुझे चोड़ कर क्यों चले गए मैं बिलकुल अकेला रह गया सेंटा मेरे सभी दोस्तों को गिफ्त दे कर जाता है पर मुझे क्यों नहीं सोनू बहुत ही बुरी तरह रोने लगता है उसकी रोने की आवात सुनकर कब इसे भ्यानग भूट नेकलता है और भूट सोनू से कहता है क्या हुआ तुम रो क्यों रहे हो सोनू भूट को देखकर डर जाता है और भागने लगता है डरो मत मुझे दूर मत भागो मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा तुम तो भूतो, मुझे माँ डालोगे डरो मत बेटा, मैं तुम्हें नहीं मारूँगा तुम मुझे बताओ क्या बात है और तुम रो क्यू रहे हो भूत अंकल, मेरे माँ पापा मुझे छोड़ कर चले गए और मेरे चाचा चाची मुझे प्यार नहीं करते सेंटा सबको क्रिस्मस पर कुछ ना कुछ गिफ्ट दे कर जाता है पर सेंटा ने मुझे आज तक कोई भी गिफ्ट नहीं दिया अच्छा, तो ये बात है आज से तुम मुझे अपना दोस्त समझो और तुम परेशान मत हो इस बार सेंटा तुम्हें कोई ना कोई गिफ्ट जरूर दे कर जाएंगे सच में अगर ऐसा हुआ तो मुझे बहुत खुशी मिलेगी ऐसा जरूर होगा चलो भूत अंकल, अब मैं चलता हूँ मुझे भूख बहुत जोरो की लगी है अच्छा, तुम्हें भूख लगी है तो ये बताओ, तुम्हें क्या खाना है क्यों, क्या आप मेरे लिए खाना लेकर आओगे हाँ, तुम बताओ, क्या लाओं मुझे हलवा, पूरी, खीर, पनीर की सबजी और गुलाब जामुन सब कुछ खाना है अच्छा तो चलो, पहले अपनी आखें बंद करो सोनु अपनी आखें बंद करके बैठ जाता है और भूत अपने जादू से वो सब ले आता है, जो सोनु ने मागा था सोनु, अब तुम अपनी आखें खोल सकते हो सोनु अपनी आँखे खोल कर देखता है तो वो हैरान हो जाता है उसके सामने उसकी पसंद का खाना था सोनु बहुत खुश हो जाता है सोनु खाना खाओ, खाना खाओ सोनु बेटा सोनु जल्दी जल्दी खाना खाने लगता है और खाने के मज़े लेता है ये बताओ तुम्हें खाना कैसा लगा खाना तो बड़ा ही स्वादिष्ट है अब मेरा पेट भी भर गया पर खाना खाकर मज़ा आ गया अब मुझे चलना चाहिए बहुत देर हो चुकी है अगर घर देर से गया तो चाची नाराज होगी अच्छा भूत अंकल अब मैं चलता हूँ जब कभी भी तुम्हारा मन करे तो मेरे पास चले आना जरूर भूत अंकल सोनु भूत को बाई करके अपने घर पहुँच जाता है सोनु की चाची सोनु को बहुत बुरी तरह डाटती है कहां चले गए थे तुम तुम्हें पता भी है कितना समय हो रहा है अभी तो बाजार से सामान भी लाना है वो कौन लाएगा सोनु सामान लेने बाजार चला जाता है और बाजार से सामान लाकर अपनी चाची को दे देता है सोनू की चाची सारा सामान चेक करती है और सोनू से कहती है इसमें शैंपू की बोतल तो है ही नहीं एक काम बोलो तुमसे वो तो ठीक से होता नहीं और ये क्या? पैसे भी कम है बागी पैसे का हैं? बताओ चाची आपने जो जो सामान बताया था मैं वो सब ले आया हूँ लिस्ट में तो शेंपू की बोतल थी ही नहीं मुझसे जबान लडाता है और जो पैसे कम लाए हो बागी के पैसे कहा है जरूर तुमने चीज खाई होगी तुझे तो आज मैं मज़ा चखाऊंगी सोनू की चाची सोनू को बहुत बुरी तरह मारने लगती है मुझसे जबान लडाता है कि तेरी कोई गलती नहीं है तो क्या मैं जूट बोल रही हूँ तुझे तो मैं आज ऐसा सबक सिखाऊंगी तो याद रखेगा आज तुझे खाना नहीं मिलेगा एक दिन खाना नहीं खाएगा तो तेरी अकल ठिकाने आ जाएगी सोनू की चाची सोनू को एक कमरे में बंद कर देती है अब पढ़ा रहे अकेला पूरी रात इसी कमरे में मैं भी देखती हो तुझे कौन बचाता है सोनू रात को अकेले कमरे में बंद रोता रहता है माँ पापा आप मुझे अकेला छोड़ कर क्यूं चले गए मुझे आपकी बहुत याद आती है मुझे आपकी बहुत जरूरत है सोनू रोते-रोते सो जाता है और सुबह होते ही सोनू की चाची कमरे का दर्वाजा खोलती है और सोनू से कहती है क्यों सोनू रात तो बढ़िया कटी होगी और अभी तो तुमारे अकल भी ठीकाने आ गई होगी चाची मुझे बहुत भूख लगी है कुछ खाने को दे दो काम कौन करेगा अकर तेरा बाप पहले घर का कुछ काम कर फिर खाने को मिलेगा सोनू रोते हुए काम करने लग जाता है चाची आपने जो काम करने को दिया था वो साब मैंने कर दिया अब मुझे कुछ खाने को दे दो ठीक है ठीक है अभी देती हूँ कुछ बचा-खुचा सोनू की चाची सोनू को रात का बचा हुआ खाना खाने के लिए दे देती है और सोने चली जाती है सोनू जल्दी से खाना खा लेता है मैंने घर का काम भी कर दिया है और चाची भी सो रही है क्यों ना मैं थोड़ी देर अपने दोस्तों के साथ खेलने चला जाऊं सोनु खेलने चला जाता है अरे सोनु तू यहां कैसे? आज तेरी चाची कहां है? सब ठीक तो है ना? हाँ मैं ठीकुँ मैं तुम सब के साथ खेलने आया था हाँ हम सब मिलकर खेलेंगे बड़ा मसा आएगा सब़ी बच्चे खेलने लगते हैं और खेलते खेलते सबी बच्चे थक जाते हैं। कल सेंटा मुझे गिफ्ट भी दे कर जाएगा। को कोई गिफ्ट नहीं मिलता। सब बच्चे एक दूसरे को अपने अपने गिफ्ट दिखाते हैं। अरे सोनू तू तू तो बोल रहा था तुझे सेंटा गिफ्ट देंगे। कहा है तेरा गिफ्ट। सोनू कुछ नहीं कहता और उदास होकर कब्रिस्तान की तरफ चला जाता है। और उसी कब्र पर बैट कर रोने लगता है तभी कब्र से भूत निकल कर आता है। सोनू क्या बात है तुम रो क्यू रहे हो आज क्रिस्मस है सभी बच्चे क्रिस्मस की तैयारियों में लगे हैं और सेंटा सब को गिफ्ट दे कर गए हैं बस मुझे ही कोई गिफ्ट नहीं मिला। वो गिफ्ट उनको सेंटा नहीं दे कर जाते वो गिफ्ट तो उनके माबाप उनके कमरे में रख देते हैं और बच्चों को लगता है कि वो गिफ्ट सेंटा रख कर गए हैं पर तुम परेशान मत हो रात को असली सेंटा तुम्हें गिफ्ट दे कर जाएगा मेरा विश्वा आज सबने नए-नए कपड़े पहने हैं, मेरे पास तो पहनने के लिए नए कपड़े भी नहीं हैं बस इतनी सी वात, लो अभी लो, पहले तुम अपनी आखे बंद करो नए कपड़े, ये तो बहुत सुंदर कपड़े हैं, मैंने अपने सब दोस्तों को दिखाऊंगा सोनु घर पहुँच कर देखता है कि उसके चाचा चाची सब क्रिस्मस की तैयारी में लगे हुए है सोनु की चाची सोनु से कहती है, अरे तुम कहां चले गए थे? देखो घर में कितना काम पड़ा है, चलो जल्दी जल्दी काम करो सोनु घर के काम में अपने चाचा चाची का हाथ बटाने लग जाता है, क्रिस्मस पर पूरा शहर रोश्नी से जगमगा रहा था, चारों और सजावट ही सजावट थी सभी लोग अपने अपने घरों में क्रिस्मस मना रहे थे, तभी सोनु के घर मॉंटी आता है सोनू अपने कपड़े की तारीफ सुनकर खुश हो जाता है और फिर मुनू भी आ जाता है और वो सब लोग मिलकर नीचे पार्टी करने लगते हैं पार्टी करते करते रात हो जाती है और सब बच्चे अपने अपने घर चले जाते हैं सोनू सेंटा क्लॉस का इंतजार करते करते सो जाता है और रात को भूत सोनू के कमरे में सेंटा क्लॉस बन कराता है भूत सोनू के पास बैठ जाता है और गाना गाता है जिंगल बैल, जिंगल बैल, जिंगल on the way सेंटा क्लॉस is coming around, riding on the sleigh तब ही सोनू की आँग खुल जाती है सेंट आंकल, सेंट आंकल, मेरी क्रिस्मस मेरी क्रिस्मस बच्चे सेंट आंकल, सेंट आंकल, आप मेरे लिए क्या लाए हो बोलो सोनू बेटा, तुम्हें क्या चाहिए मुझे एक साइकिल, एक घड़ी और बहुत सारी चौकलेट चाहिए पर सेंटा अंकल आप मुझे ये सब सारी चीजें दोगे तो मेरी चौची ले लेगी नहीं लेगी भूत अपनी पोटली में से साइकिल घड़ी और बहुत सारी चौकलेट सोनू को देता है डंडा मेरी तरफ से तुम्हारे लिए गिफ साइकिल घड़ी चॉकलेट गिफ पाकर सोनू बहुत खुश होता है सेंटा अंकल ये डंडा किस लिए जब कभी भी तुम्हारी चाची तुम्हें मारेगी या परिशान करेगी तो तुम अपने मन ही मन ये बोलना चल डंडे दिखा अपना कमाल और फिर तुम्हारी चाची तुझे कभी परिशान नहीं करेगी फिर भूत सोनू को अपनी गाड़ी में बिठा कर पूरे शेहर की सैर कराता है पूरा शेहर लाइटों से जगमगा रहा था और भूत सोनू को वापस सोनू के कमरे में छोड़ देता है और फिर उसे नींद आ जाती है और भूत वहां से गायब हो जाता है अगले दिन सोनू अपने सभी दोस्तों को अपने गिफ्ट दिखाता है अरे वाज सोनू, तुम्हारे गिफ्ट तो बहुत अच्छे हैं सोनू के गिफ्ट देखकर मॉन्टी और मोनू अपने घर चले जाते हैं और तभी सोनू की चाची आ जाती है इतने महेंगे गिफ्ट, बता कहां से चोरी करके लाया है बताने तो बहुत मारूँगी मैंने चोरी नहीं किया है चाची ये गिफ्ट तो मुझे सेंटर अंकल ने दिये हैं तू ऐसे नहीं मानेगा, अभी तुझे मज़ा चखाती हूँ सोनू की चाची सोनू को मारने लगती है सोनू अपने मन ही मन कहने लगता है चल डंडे, दिखा अपना कमाल विफ्ट कहते ही डंडा सोनू की चाची को जोर जोर से मारने लगता है हाई रे, मर गई, मार डाला मुझे इस डंडे ने कोई रोको इसे मैं अपसे सोनू को कभी नहीं मारूँगी कोई मुझे बचाओ, बचाओ मुझे इतना कहते ही डंडा अपने आप रुख जाता है और सोनू की चाची भी सुधर जाती है और भूत को भी एक नेक काम करने से मुक्ती मिल जाती है